हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं प्रियंका एक बार फिर से आप सभी का Examt20 channel में स्वागत करती हूं। I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, अच्छे ढंग से अपनी प्रिपरेशन भी कर रहे होंगे। तो जो भी बच्चे यूपीएसआई और यूपी पुलिस के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, खासकर उनके लिए क्लास है। और साथ में आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन सभी के लिए जीएस की क्लास है। साथ में हिंदी की क्लासेस भी लगातार आ रही हैं इस चैनल पर। आप इस चैनल से जुड़ करके तैयारी कर सकते हैं। हिंदी की आप जो आपका हिंदी का सब्जेक्ट है उसको और मजबूत कर सकते हैं। साथ में प्रैक्टिस सेट भी आ रहे हैं, उनको भी सॉल्व करते रहिए। तो जैसा कि हम लोग लास्ट क्लास में पढ़ रहे थे रिवर सिस्टम या फिर ड्रेनेज पैटर्न, जिसको हिंदी में नदी प्रवाह तंत्र कहते हैं। तो नदी प्रवाह तंत्र में हमने कुछ क्लासेस कर ली थी, ऑलरेडी दो क्लासेस हो चुकी हैं। जिन बच्चों ने पिछली क्लास नहीं की है वो पिछली क्लास ज़रूर देख लें, फिर ये क्लास कंटिन्यू करेंगे तो और बेहतर रहेगा। यहाँ पर हम लोग हिमालय नदी तंत्र पढ़ रहे हैं। भारत में नदी तंत्र को दो भाग में विभाजित किया गया है। कैसे? पहले तो हिमालय की तरफ से जो बहने वाली नदियाँ उनको हिमालय नदी तंत्र बोल रहे हैं, और जो निचले वाले भाग में प्रायद्वीपीय भाग में जो नदियाँ प्रवाहित होती हैं उनको प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ कहते हैं। तो दो भाग तो ये विभाजित हो गए। अब हिमालय नदी तंत्र की बात करें तो हिमालय में भी तीन मुख्य नदियाँ हैं और उनको पढ़ना है, जैसे कि सिंधु हो गई, उसके साथ में गंगा है और ब्रह्मपुत्र। तो हिमालय नदी तंत्र में हम तीन इन बड़ी नदियों को पढ़ते हैं और इनकी सहायक नदियों को पढ़ते हैं। हमने सिंधु नदी तंत्र पढ़ लिया था, उसके साथ में गंगा नदी तंत्र पढ़ लिया था और आज पढ़ने वाले हैं ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। इसके बाद प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ पढ़ेंगे, उसमें भी हम दो भाग में विभाजित करेंगे, पश्चिम की तरफ बहने वाली और पूर्व की तरफ बहने वाली नदियाँ। तो यहाँ पर मैंने मैप के थ्रू सबसे पहले आपको समझाने की कोशिश की है, सारे वीडियो में सारी नदियाँ मैप के थ्रू ही समझाई हैं, लेकिन बाद में क्या करूँगी मैं इस चैप्टर को एक लिस्ट के फॉर्म में आपको बनवा दूंगी, तो एग्ज़ाम टाइम में रिवीजन के लिए आपके लिए और ईजी हो जाएगा। तो अभी समय है, उस समय के अनुसार आप उसका प्रयोग करके मैप के थ्रू समझिए, याद कीजिए, शॉर्ट नोट्स प्रिपेयर कीजिए और लास्ट में तो मैं लिस्ट बनवा ही दूंगी तो ईजी रहेगा। चलिए बिना देर के स्टार्ट करते हैं ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। तो ये जो ब्रह्मपुत्र नदी है इसके बारे में मैं आपको बता दूं, ये एक ऐसी रिवर है जो भारत में कई नामों से जानी जाती है और इसका जो उद्गम क्षेत्र है, ये आपको यहाँ पर चेमायुंगडुंग ग्लेशियर दिख रहा है, ये मानसरोवर के पास है, कैलाश रेंज के पास। यहाँ से दो नदियाँ और निकल निकलती हैं जिनका नाम है सिंधु और सतलज, इसी के पास से ही वो भी उद्गमित होती हैं, तो उनका भी उद्गम क्षेत्र यहीं पे है। आप लोग सबसे पहले हिंदी में हेडिंग, जो बच्चे हिंदी मीडियम के हैं उनके लिए दिक्कत ना हो तो वो लोग क्या करेंगे, ब्रह्मपुत्र नदी हेडिंग डालेंगे और ब्रह्मपुत्र नदी में मैं जो पॉइंट्स बोलती जा रही हूँ वो आप लिख सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, उसका उद्गम लिखेंगे। ब्रह्मपुत्र नदी के उद्गम की बात करें तो ये कहाँ से उद्गम होता है इसका, तो सभी लोग नोट करेंगे मेरे साथ। ये है चेमा युंगडुंग ग्लेशियर।
चेमायुंगडुंग ग्लेशियर ये कहाँ पर है? ये देखिए, ये पॉइंट मैंने बनाया हुआ है। चेमायुंगडुंग ग्लेशियर, यहाँ से इसका उद्गम क्षेत्र है, नियर मानसरोवर, निकट मानसरोवर के, मतलब मानसरोवर के निकट आप लिखेंगे, मानसरोवर के निकट, ठीक है। मानसरोवर के पास ही से ये ग्लेशियर है, चेमायुंगडुंग ग्लेशियर, यहाँ से निकलती है। इसी के पास से राकसताल से सतलज निकलती है और मानसरोवर से ही क्या होती है, सिंधु नदी निकलती है। ठीक इसी के पास से तिब्बत से, तिब्बत वाले रीजन में इस रिवर का उद्गम होता है ब्रह्मपुत्र नदी। और यहाँ तिब्बत वाले रीजन में इसका नाम है यारलुंग जंगबो। क्या नाम है? तो तिब्बत में इसका नाम, आप इसके नाम लिखिए कहाँ पर क्या नाम है। तो मैं जगह, स्थान और स्थान के साथ साथ क्या क्या नाम है वो मैं लिखती चल रही हूँ। तो ये जो यारलुंग जंगबो है ये तिब्बत में है। कहाँ पर? तिब्बत में इसका नाम ब्रह्मपुत्र का जब इसका उद्गम होता है तो इसका नाम होता है यारलुंग जंगबो। फिर ये आगे बढ़ती है चीन में, इसको सांगपो नाम से जानते हैं। हिंदी वाले याद कर लीजिए, इसको सांगपो नाम से जानते हैं। तो चीन में इसे सांगपो नाम से जानते हैं, तिब्बत में यारलुंग जंगबो नाम से जानते हैं। अलग अलग नाम हैं, तो अगर आपसे नाम पूछ लिया जाए तो आप नाम में कंफ्यूज नहीं होंगे। तो सबसे पहले आपको क्या याद रखना है, जो ब्रह्मपुत्र नदी है इसका उद्गम क्षेत्र कहाँ से? तिब्बत में है। तिब्बत में मानसरोवर झील के पास चेमायुंगडुंग ग्लेशियर है, यहाँ से इसका उद्गम होता है। और तिब्बत में इसे यारलुंग जंगबो नाम से जानते हैं। आगे बढ़ती है चीन में इसे सांगपो नाम से हम जानते हैं। अब ये आगे बढ़ करके अरुणाचल प्रदेश में दिहांग गार्ज है, यहाँ से ये हेयर पिन लूप लेती है, हेयर पिन की तरह ये यू टर्न लेती है और मुड़ती है और अरुणाचल प्रदेश में ये भारत में प्रवेश कर जाती है। तो याद रहेगा, अरुणाचल प्रदेश में जब ये प्रवेश करती है तो यहाँ पर एक गार्ज बनाती है। क्या बनाती है? एक गार्ज बनाती है। और इस गार्ज का क्या नाम है? दिहांग गार्ज। किस नाम से एंटर करती है? दिहांग गार्ज। ये मैंने यहाँ पे दिहांग लिखा और यहाँ पर इसे दिहांग नाम से ही जाना जाता है। तो इस नदी के बारे में आपको ये याद रखना है कि ये दिहांग गार्ज एक गार्ज का निर्माण करती है, काटती है, मतलब ये जब रिवर अंदर एंटर करती है बहुत तेज वेग से तो ये काट करके जो पहाड़ है यहाँ पर पहाड़ियों को काट कर अंदर एंटर करती है तो दिहांग गार्ज का फॉर्मेशन करती है। अब जब ये आगे बढ़ती है, जब ये भारत में प्रवेश करती है तो दिहांग के बाद इसका नाम हो जाता है ब्रह्मपुत्र। इसे किस नाम से जानते हैं भारत में? ब्रह्मपुत्र। फिर जब ये यहाँ पर देखिए आगे एंटर करती है और आगे बढ़ती ब्रह्मपुत्र के आगे भारत से जब बांग्लादेश में जा रही होती है, अब इसका नाम हो जाता है जमुना। क्या हो जाता है? जमुना। और जमुना से ही जब गंगा आकर के मिलती है, यहाँ पर याद रखिए मैंने क्या बताया था, जब गंगा नदी तंत्र पढ़ रहे थे तो मैंने बताया था ये जो गंगा नदी है यहाँ पर भागीरथी नाम से दो पार्ट में पड़ जाती है, बाइफर्केट हो जाती है। एक तो पश्चिम बंगाल में इसकी शाखा आ जाती है, ये वाली देखिए, और दूसरी इसकी बांग्लादेश में आ जाती है। तो जो पश्चिम बंगाल में शाखा आ जाती है इस जगह का नाम है फरक्का।
क्या नाम है? फरक्का। यहाँ फरक्का से दो पार्ट में डिवाइड होती है। एक कहाँ चली गई? देखिए रही बांग्लादेश में और दूसरी ये पश्चिम बंगाल में। तो यहाँ पर इसका नाम होता है भागीरथी। गंगा का यहाँ पर नाम होता है भागीरथी। और जब ये बांग्लादेश में एंटर करती है तो ब्रह्मपुत्र से मिलने के बाद इनका नाम हो जाता है पद्मा। क्या हो जाता है? पद्मा। अब पद्मा से आके एक मेघना नदी मिलती है और ये आगे मेघना नाम से ही आगे पद्मा का नाम क्या हो जाएगा? मेघना। यहाँ पर मेघना करके मिलेगी तो मेघना नाम से ये अपना जल कहाँ पर गिराते हैं? बंगाल की खाड़ी में, बे ऑफ बंगाल में। याद रहेगा? एक बार मैं फिर से रिवाइज करा दे रही हूँ। देखिए ये जो ब्रह्मपुत्र नदी है ये चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से तिब्बत में निकलती है, तिब्बत के मानसरोवर से निकलती है और यहाँ से ये तिब्बत में यालुंग जंगबो नाम से जानी जाती है, चीन में सांगपो नाम से जानी जाती है। फिर ये भारत में प्रवेश करती है दिहांग घाट से। दिहांग घाट से जब ये एंटर करती है तो इसका अरुणाचल प्रदेश में या भारत में जो इसका नाम है मेनली वो ब्रह्मपुत्र है। आगे बढ़ती है फिर ये बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है, यहाँ पे इसका नाम हो जाता है जमुना। जमुना से जब गंगा आकर के आगे मिलती है तब इसका नाम हो जाता है पद्मा। दोनों का संयुक्त रूप से नाम पद्मा होता है। और पद्मा से जब मेघना आकर के मिलेगी तो मेघना ही इसका नाम हो जाता है और मेघना नाम से ये बे ऑफ बंगाल में या बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराते हैं। और यहीं पर एक डेल्टा बनाते हैं जिसका नाम है सुंदरबन का डेल्टा। इस डेल्टा का क्या नाम है? सुंदरबन का डेल्टा। ये डेल्टा बनाते हैं गंगा और ब्रह्मपुत्र दोनों मिल करके। ये विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। डेल्टा क्या होता है? जब नदियाँ बहुत तेज वेग से आती हैं तो अपने साथ मिट्टी गाद ये सब बहा कर लाती हैं और फिर जब इनका जो यहाँ पर इनका वेग बहुत कम हो जाता है, जब ये सागर से मिलती हैं आगे, तो यहाँ पर ये मिट्टी इकट्ठा हो जाती है और ऐसे ट्रायंगुलर शेप बनाती है। इसी को हम लोग डेल्टा बोलते हैं। और ये सुंदरबन का जो डेल्टा है ये विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है और इसका नाम सुंदरबन इसलिए है, यहाँ पर सुंदरी नामक वृक्ष पाया जाता है, मैंग्रोव वृक्ष पाए जाते हैं यहाँ पर, उसका नाम है सुंदरी और उसी वृक्ष की वजह से इसका नाम क्या पड़ा है, सुंदरबन का डेल्टा। यहाँ पर सागर आइलैंड है, सागर आइलैंड के पास ये अपना मुहाना है इनका, ठीक है। तो ये हो गई बात ब्रह्मपुत्र की कि ये कैसे कैसे भारत और चीन में बह रही है। अब यहाँ पर जो प्रश्न और पूछे जाते हैं वो क्या याद रखने, पहले तो इसके नाम हो गए। नाम आप कैसे लिखेंगे, यहाँ पर नाम डाल लीजिए, स्थान, स्थान और फिर उसके साथ नाम मैंने लिखा हुआ, ये देखिए नाम हो गया और ये स्थान हो गया। अब यहाँ पर नोट्स बना लीजिए। यहाँ पर नाम क्या है, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा है इसका नाम यारलुंग जंगबो, तो यहाँ पर लिखिए यारलुंग जंगबो। यारलुंग जंगबो कहाँ पे बोलते हैं, तिब्बत में, ठीक है। स्थान में लिखिए तिब्बत, पहला नाम हो गया। दूसरे नाम में लिखिए सांगपो। सांगपो कहाँ बोलते हैं, चीन में। फिर तीसरा नाम लिखिए इसका ब्रह्मपुत्र, और ब्रह्मपुत्र तो सभी को पता है कहाँ पे बोला जाता है, अपने भारत में ही।
फिर इसका नाम हो जाता है जमुना, कॉमा पद्मा और मेघना। ये कहाँ पे बोलते हैं इसको? बांग्लादेश में। तो ये सारे नाम आपको क्या करने हैं, इसके याद रखने हैं और सभी लोग मेरे साथ नोट्स बना लीजिए, ये लिख लीजिए नाम और स्थान। अब ये तो हो गया मैंने क्या बताया ब्रह्मपुत्र के बारे में। अब जानते हैं यहाँ से प्रश्न क्या पूछा जाता है कि इससे कुछ छोटी-छोटी नदियाँ आकर के मिल रही होती हैं, तो उन सारी नदियों को एक बार हम अच्छे से देख लेंगे। तो इन सहायक नदियों को पढ़ने के लिए हमें दो तरीके याद करने पड़ेंगे। पहले तो हमें ब्रह्मपुत्र की दिशा देखनी पड़ेगी। सबसे पहले देखिए पूर्व की तरफ बह रही है, पूर्व की तरफ बह रही है। फिर ये क्या करती है, हेयर पिन लूप बोलिए या फिर यू टर्न लेती है और भारत में प्रवेश करती है। तो भारत में जब ये प्रवेश करेगी तो इसकी कैसी दिशा है, यहाँ पर दिशा देखिए तुरंत उल्टा इसके विपरीत हो जाएगी, जिस दिशा में बह रही थी ठीक इसके विपरीत आएगी। अब यहाँ पर हमें क्या करनी है, ये दिशा बनाएंगे तो इसके दाएं ओर से और बाएं ओर से आकर के मिलने वाली नदियों के नाम हमें जानने होंगे। तो जब ये इस दिशा में बह रही है तो इसके साथ देखिए कुछ इधर से आकर के रिवर बह रही है, तो अगर दिशा इस साइड पे है, ये दिशा है अगर इसकी, ठीक है, ये भी दिशा हो गई, ठीक है, दक्षिण पश्चिम की तरफ आ रही है, फिर ये दक्षिण में ही मुड़ जाती है। तो दक्षिण पश्चिम की तरफ आते हुए जब इसकी दिशा देखेंगे आप तो यहाँ पर जो इधर से आकर के मिल रही है रिवर, ये हो जाएंगी दाहिने भाग से आकर के मिलने वाली नदियाँ, दाहिने भाग से मिलने वाली नदियाँ, ठीक है। पहला तो ये हो गया, और ये कौन सी हैं, बाएं भाग से। अब इंग्लिश वाले कैसे याद रखेंगे, right bank tributaries and left bank tributaries. ये कौन सी राइट है और ये है लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज। तो राइट में कौन कौन सी हैं, देखिए यहाँ पर सबसे पहले सियांग है, सुबनसिरी है, जिया भरेली, मानस है, कामेंग है, संकोश है, तिस्ता है, ठीक है, ये सारी हैं। अब अगर बाएं भाग से आकर के देखेंगे तो लोहित और दिबांग यहाँ पर आकर के मिलती हैं, फिर धनसिरी है, कपिली है, और मेघना के बारे में तो मैं बता ही चुकी हूँ कि मेघना जब पद्मा से मिलेगी तो इस नदी का नाम ही हो जाएगा मेघना। तो एक एक करके आप सारी याद कर सकते हैं। यहाँ पर इनका उद्गम बहुत कम ही पूछा जाता है आपके एग्जाम में, इतना डिटेल में नहीं आएगा। यहाँ पर आपको सिर्फ ये याद रखनी है कि कौन सी रिवर किस तरफ से आकर के इनसे मिल रही है, या फिर आपसे ये प्रश्न पूछा जा सकता है ऑप्शन देकर के कि इनमें से कौन सी ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी है। तो कैसे करेंगे, चलिए एक एक करके लिख लेते हैं। तो सबसे पहले टेबल बनाएंगे। टेबल कैसे बनाएंगे, राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज और लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज डाल करके। ये चलिए लिख लीजिए सभी लोग। इधर डालिए राइट बैंक, राइट, और ये डालिए लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज। जो हिंदी वाले हैं वो लिखेंगे सहायक नदियाँ, ठीक है, ट्रिब्यूटरीज, ठीक है। और यहाँ पर राइट और लेफ्ट मतलब सहायक नदियाँ लिखेंगे। लेफ्ट में कैसे लिखेंगे, देखिए अब लेफ्ट से कौन कौन सी आ रही है, इधर देखिए लोहित हो गई, लोहित जो दिबांग है वो लोहित की सहायक नदी है, ठीक है। फिर यहाँ पर एक और आती है बूढ़ी दिहांग, ठीक है, ये रिवर याद रखिए, बूढ़ी दिहांग हो गई। धनसिरी है, धनसिरी, ठीक है, कपिली, मेघना, ये कुछ इंपॉर्टेंट रिवर हैं जिनके मैं नाम लिख रही हूँ। राइट बैंक में आपको लिखनी है, जैसे सबसे पहले यहाँ पर देखिए सियांग, सियांग हो गई, फिर देखिए सुबनसिरी, सुबनसिरी, ठीक है, सुबनसिरी, उसके बाद लिखिए जिया भरेली, मानस, कामेंग, संखोस एंड तिस्ता। ये जो तिस्ता रिवर है ये सबसे पहले आप लोग याद रखिए, ये तिस्ता रिवर पहले गंगा की ट्रिब्यूटरी थी, गंगा की सहायक नदी थी, किंतु बाद में इसने अपना मार्ग बदल लिया और अब ये ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। जैसे ही ब्रह्मपुत्र साउथ की तरफ, दक्षिण की तरफ मुड़ती है, ठीक उसी जगह पर तिस्ता आकर के इससे मिल जाती है और उसके बाद कौन सी रिवर, गंगा नदी आकर के इससे मिलती है। तो आपको कैसे याद रखना है, एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिए कि चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से जो मानसरोवर के पास है, कैलाश रेंज के पास, वहाँ से ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम होता है, जहाँ पर तिब्बत में इसका नाम यारलुंग जगबो है, आगे बढ़ के इसका नाम सांगपो हो जाता है। फिर दिहांग घाट से होते हुए भारत में प्रवेश कर जाती है, वहाँ पर उसका नाम दिहांग होता है। आगे बढ़कर इसका नाम भारत में ब्रह्मपुत्र है, फिर इसे जमुना नाम से जानते हैं, आगे पद्मा नाम से जानते हैं, फिर मेघना नाम से जानते हैं। और ये गंगा के साथ मिलकर के सबसे बड़े, जो विश्व के सबसे बड़े डेल्टा, डेल्टा जो है उसका निर्माण करती है। सागर आइलैंड के पास इसका मुहाना है और बे ऑफ बंगाल में अपना जल गिराती है। अब याद रखना इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज और लेफ्ट हैंड मतलब कि दाहिने भाग से जो मिलने वाली नदियां हैं वो सियांग है, सुबनसिरी है, जिया भरेली, मानस है, कामेंग है, संखोस है, तिस्ता है, ठीक है। और इधर से याद रखिए आपको कौन कौन सी, लोहित याद रखना है, धनसिरी, बूढ़ी दिहांग, कपिली, मेघना, ये सारी क्या हो जाएंगी, इसकी लेफ्ट बैंक की ट्रिब्यूटरीज हो जाएंगी। तो इस प्रकार आज हमने ब्रह्मपुत्र नदी को पढ़ा है और मैंने एक एक चीज़ आपको लिखाने की भी कोशिश की है। आप शॉर्ट नोट्स प्रिपेयर कीजिए और इसके साथ क्या करेंगे, आप मैप ज़रूर बना लीजिएगा, तो एक ही पास सारे नोट्स आपके प्रिपेयर हो जाएंगे। तो ये हमने पढ़ा आज ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम पूरा कंप्लीट हुआ। तो हिमालय नदी तंत्र आज हमने पूरा पढ़ लिया है, तीनों जो नदी हैं उनके हमने क्लासेस ले ली हैं, तो आप वो सारे वीडियो भी देख लीजिए। अब अगले वीडियो में हम लोग प्रायद्वीपीय नदी पढ़ेंगे, उन तंत्र को कंप्लीट करेंगे। नदी प्रवाह तंत्र है जो कि प्रायद्वीपीय भाग का, वो कंप्लीट कर लेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए और लोगों को शेयर भी कीजिए, उन्हें भी इस वीडियो से फ़ायदा होगा। नोट्स साथ में बनाते रहिए और जिस भी कंटेंट से, जिस भी बुक से आप पढ़ रहे हैं पढ़ते रहिए। साथ में इस चैनल से जुड़ करके भी तैयारी कीजिए, आपके एग्ज़ाम में बहुत ही अच्छे से प्रश्न यहाँ से पूछे जाएंगे। तो जो कंटेंट आप पढ़ रहे हैं वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए, तो आपको जो भी इसमें वीडियो आ रहे हैं इस चैनल पर उसके नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो मिलते हैं बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।